हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Ranju ki Rasoi में। आज बनाएंगे एक कप सूजी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस नाश्ते को। सबसे पहले हम फ्राई पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद उसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। साबुत जीरा है, इसे डाल के हल्का सा चटकने देंगे। उसके बाद इसमें दो कच्चे आलू डालेंगे। देखिए दो कच्चे आलू को इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट के डाले हैं। आधा कप मटर डालेंगे, तो ये भी हरा और कच्चा मटर है। अब इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको ढककर छोड़ देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। तो देखिए अच्छे से इसको ढककर छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम है और थोड़ी देर के बाद चेक कर लेंगे। बीच बीच में एक दो बार हम इसको चलाते जाएंगे। और देखिए अच्छे से हमारा आलू सॉफ्ट हो गया है। ये आलू बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है क्योंकि इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट किए हैं। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची डाल देंगे और कड़ी पत्ती डाल देंगे, आठ से दस कड़ी पत्ती डाल देंगे, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और गरम मसाला आधा छोटा चम्मच डालेंगे, एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे इसका चटपटा टेस्ट के लिए, और कुटी हुई लाल मिर्च एक चम्मच डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ये कुटी हुई लाल मिर्ची आप स्किप कर सकते हैं। और अच्छे से सारे मसाले को भून लेंगे एक मिनट के लिए और ढककर छोड़ देंगे इसको अच्छे से, ताकि अच्छे से मसाला पक जाए। और देखिए अच्छे से मसाला पक गया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे और इसको पोटैटो मैशर से इसको मैश कर देंगे अच्छे से। तो देखिए इसको इस तरीके से मैश कर लेंगे। आप गिलास से भी मैश कर सकते हैं, अगर आपके पास पोटैटो मैशर नहीं है तो आप इसे गिलास से मैश कर सकते हैं। और देखिए अच्छे से मैश हो गया है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको ऐसे छोड़ देंगे, किसी प्लेट में निकाल लेंगे, ठंडा होने देंगे स्टफिंग को। और देखिए अब अब कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे हम। अब उसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और एक कप सूजी डालेंगे। आप सूजी बारीक या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। और आधा कप गेहूं का आटा डालेंगे और इसको एक मिनट भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे।
और देखिए अच्छे से इसको एक मिनट भून लेंगे सूजी और आटे को। अच्छे से भुना गया है, देख सकते हैं बढ़िया से ये भुन गया, हल्का सा कलर चेंज हुआ है, हमें बहुत ज़्यादा कलर कोई चेंज नहीं करना है। और अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो नमक हमें बिल्कुल कम डालना है कि पहले हम आलू के मसाले में नमक डाले हैं तो इसमें में नमक बहुत ही कम डालेंगे। और इसमें दो कटोरी पानी डाल देंगे। तो जिस कटोरी से हम सूजी लिए थे उसी कटोरी से दो कटोरी इसमें पानी डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे इसको मिक्स करते जाएंगे। डो के फॉर्म में आने तक इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और देखिए इसी तरीके से हम मिक्स करते जाएंगे और बिल्कुल बढ़िया से हमारा डो लगकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही आसान है ये नाश्ता बनाना, आप बहुत जल्दी इसको बना सकते हैं। जब भी कुछ खाने का मन हो तो आप झटपट से ये नाश्ता घर में बना के खा सकते हैं। और एक बार ये नाश्ता बना लिए तो आप कचौरी पकौड़ी खाना भूल जाएंगे। तो एक बार इस नाश्ते को बनाकर आप ट्राई करिए, सुबह के नाश्ते में या शाम को नाश्ते में, बच्चे के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। आलू का स्टफिंग पहले से बना के रख दीजिए और फटाफट से ये नाश्ता बनाकर आप रेडी कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से हमारा डो लगकर रेडी हो गया है। बहुत ही जल्दी ये नाश्ता दो से तीन मिनट में डो लगकर रेडी हो जाता है। तो देखिए कितना जल्दी ये डो लगकर रेडी हो गया। अब इसको कटोरी में निकाल लेंगे और इसको हम ठंडा होने के बाद इसको अच्छे से हाथों से सेट मसल लेंगे, इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। और एकदम ठंडा नहीं करना है, हल्का सा गुनगुना गर्म था ये। अब इसमें से एक छोटा सा पेड़े के आकार का लोई लेंगे, बिल्कुल छोटा सा, और इसको हम इस तरीके से बना लेंगे और इसमें थोड़ा सा आलू का स्टफिंग भर लेंगे। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा आलू का स्टफिंग भर लेंगे इसमें और हाथों से इस तरीके से बनाते जाएंगे। तो इसी तरीके से सारा नाश्ता हमें बनाकर रेडी कर लेना है। देख सकते हैं इस तरीके से हम सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लेंगे और हमारा नाश्ता बन गया है। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए पहले से ही तेल गरम करने के लिए रख दिए हैं। गैस का फ्लेम हाई रखें, हाई फ्लेम पे इसको हम फ्राई करेंगे क्योंकि हमारा सूजी भी पहले से पका हुआ है और आलू का मसाला भी पका हुआ है। तो इसको हमें हाई फ्लेम पे ही इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। और ये नाश्ता वैसे भी बहुत क्रिस्पी बनता है, हाई फ्लेम पे भी इसको फ्राई करेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनता है। सूजी थोड़ा सा कलर चेंज होने में टाइम लगता है, तो इसको इसी तरीके से उलट पलट के इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पे।
और देखिए अच्छे से ये फ्राई हो गया है, देख सकते हैं कलर इतना ही हमें रखना है, ज़्यादा गाढ़ा कलर नहीं करना है, बस इतना ही रखना है। और देखिए कितना बढ़िया ये नाश्ता बनकर रेडी हुआ है, एकदम कुरकुरा है, एकदम क्रिस्पी है ये नाश्ता और कितना जल्दी ही बन जाता है। तो इसी तरीके से सारे नाश्ते को फ्राई कर लेंगे और इसको हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो देखिए हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। इसको हम टोमेटो केचप के साथ सर्व किए हैं। आप अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ दे सकते हैं। और ये नाश्ता तो वैसे ही बहुत चटपटा है, इसके साथ चटनी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखिए अच्छे से इसको हम सर्व कर लिए हैं। अब इसको हम एक तोड़ के दिखा रहे हैं कितना ये क्रिस्पी बना हुआ है, बहुत ही बढ़िया बना हुआ है। तो देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना हुआ है और एकदम चटपटा बना है। तो इस तरीके से आप भी इस रेसिपी को बनाइए, ट्राई करिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।